पहले इसकी रिलीज डेट आगे बढ़ी रितिक रोशन ने अपनी फिल्म सुपर्तिस की रिलीज डेट आगे बढ़ गई है इस खबर की जानकारी रितिक ने खुद दी है अब ये फिल्म 6 महीने बाद 26 जुलाई को रिलीज होगी पहले इसकी रिलीज डेट 26 जन्वरी थी सुपर्तीस का निर्देशन विकास बहल ने किया था और मैटू कैम्पेइन के दौरान उन पर लगे कई गंभीर आरोपो के बाद फिल्म विवादों में आ गई इसके बाद फिल्म की रिलीज डेट को आगे खिसकाना पढ़ा शिखर सुमन के बेटे अध्ययन सुमन आज मना रहे हैं अपना 31 वं बर्थडे बॉलिवूड कलाकार अध्ययन सुमन आज 31 साल के हो गए हैं उन्होंने राज, जशन और इसक जैसी कई फिल्में की लेकिन वेह बड़े परदे पर पहचान बनाने में नाकाम्याब रहे अध्ययन सुमन अभिनेत्री कंग नारा नौत के साथ अफियर को लेकर भी चर्चा में रह चुके हैं साल 2016 में कंग नसे ब्रेक अप के बाद अध्ययन सुमन ने बेहत भयावै खुलासे करते हुए उन पर बेहत गंभीर आरोप लगाये थे इन में गंडी गालियां देने, थपड़ मारने, जो तिशी के पास जाने, जलील करने, काला जादू करने समेत अशुद खून मिलाकर खिलाने तक जैसे कई खुलासे किये, कपिल देव अपनी बायोपिक के लिए रनवीर सिंग को दे रहे ट्रेनिंग खलीब वोय का, ट्रेलर रिलीज होने के बाद अब रनवीर सिंग ने अपनी अपकमिंग फिल्म 83 पर काम करना शुरू कर दिया है, ये कपिल देव की बायो पोटो शेर की थी, सेंसर बोड से ठाकरे के हिंदी वर्जन को मिली हरीजंडी शिव सेना के दिवंगत नेता बाला साहब ठाकरे पर बनने वाली बायोपिक का ट्रेलर हाल ही में रिलीज किया गया, ठाकरे के ट्रेलर में जिस तरह से मुंबई बम धमा के और राम मंदिर वि सेना सांसर संजे घाउत ने कहा, बाला साहब दूसरों को सेंसर किया करते थे